मेरी जॉब एक टेक्निकल जॉब थी जी, मैं खाली नहीं रह सकता था। इस कारण मैंने फिर ये साधन जोड़ा जी, फिर अपना सिस्टम चल गया मेरा जी, परमात्मा की दया से ठीक बढ़िया। एक अंडा बीस रुपए का और तीन सौ अस्सी रुपये की ट्रे दे रहे हम जी।
जी।
हाँ जी, एक पंद्रह सौ रुपये का, सात सौ रुपये की मुर्गी।
और मुनाफा कितना हो रहा है आपको?
मुनाफा पर महीना मेरे को चालीस हज़ार के करीब, तीस हज़ार के करीब, मतलब ऐसा है।
Indian farming technology channel को सब्सक्राइब करें, साथ में पास वाले घंटे का बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे हमारी आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। नमस्कार भैया, Indian farming technology में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम पहुंचे हैं करनाल हरियाणा में। यहाँ पर अंकल जी हैं जो रिटायरमेंट के बाद देसी मुर्गी पालन कर रहे हैं। लोग अक्सर रिटायरमेंट के बाद सोचते हैं मैं आराम करूँ, जो अपने लिए समय नहीं दे पाया वो अपने लिए समय निकालूँ, परिवार के लिए निकालूँ। लेकिन अंकल जी ने यहाँ पर देसी मुर्गी पालन करके साबित कर दिया है कि काम की कोई उम्र नहीं होती है, जब चाहे आप तब सवेरा है। तो जानते हैं अंकल जी के इस सफ़र के बारे में, कैसे शुरुआत करी, कहाँ सेल कर रहे हैं। सबसे बड़ा जो मुद्दा आता है वो है सेल का। तो वीडियो शुरू करते हैं। अंकल जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
अंकल जी कैसे हैं?
नमस्कार जी, बहुत बढ़िया जी।
सबसे पहले अंकल जी अपना परिचय दें हमारे दर्शकों को।
मैं दलेल सिंह, सन ऑफ श्री संतराम, गांव धौलगढ़, और मैं पब्लिक हेल्थ से रिटायर हूँ जी।
जी। जी। तो इसकी शुरुआत जी, इसकी शुरुआत कब हुई अंकल जी?
और शुरुआत दो साल पहले हुई थी जी इसकी।
गवर्नमेंट के बाद आदमी सोचता है कि मैं आराम करूं, अपने लिए जो समय है वो निकालूं, परिवार को दूं।
मेरी जॉब एक टेक्निकल जॉब थी जी, मैं खाली नहीं रह सकता था। इस कारण मैंने फिर ये साधन जोड़ा जी, फिर अपना सिस्टम चल गया मेरा जी, परमात्मा की दया से ठीक बढ़िया चल रहा है।
मतलब आपको लगा कि कुछ अपना करना चाहिए काम, तो कब शुरुआत करी आपने ये?
करना चाहिए जी काम। मैंने करी थी बीस में जी, दो हज़ार बीस में शुरू करे थे
अच्छा, 2020 में। तो मुर्गी का पालन का ये आपको विचार कैसे आया?
जी। इस पे एक दोस्त था मेरा, उसने मेरे को इसकी गाइडलाइन दी थी, भाई बॉयलर से अच्छा ये अंडे वाला ब्रीड डालो आप, वो तैयार हो जाएगा, सस्ता पड़ेगा।
हम्म जी।
हाँ जी,
ये शेड भी आपने बॉयलर के लिए बनाई थी, काफ़ी मजबूत है ये।
हाँ, बॉयलर के लिए बनाया गया था। उसके बाद मैंने सारा चेंज कर, मजबूत है जी।
हाँ, कितनी बढ़ती शुरुआत करी अंकल
मैंने ढाई तीन हज़ार से शुरुआत करी थी जी देसी की जी।
ये देसी की? अच्छा, अभी तो कम है इसमें बर्ड।
अच्छा, अभी कम हमने कुछ बर्ड बेच दिए थे जी, तो अभी कुछ दिन के बाद फिर बर्ड और लेके आएंगे जी।
जैसे आप गांव में रह रहे हैं और यहाँ कहीं भी दुकान नहीं है आसपास, कुछ नहीं है, कोई साधन नहीं है, तो समस्या नहीं आपको मार्केटिंग की, माल कहाँ कहाँ बेचूँगा मैं अपना?
हाँ जी, हाँ जी, कोई समस्या नहीं आई जी। ये मेन रोड है, ये काछवा सीतामाई रोड है जो, इससे सी एस आर आई से होता हुआ उचाना जीटी रोड पर रास्ता मिला और जस्ट एक किलोमीटर दूर पे मेरा फार्म है इससे ही।
हम्म हम्म जी।
तो गाहक अपने आप आ जा, फ्लैक्स बोर्ड वगैरह लगाए गए थे उन।
तो सर खर्चा आपको क्या आया था इसको बनाने में, करने में शुरुआत?
इसको बनाने में, बनाने बनाने का खर्चा साढ़े चार लाख के करीब आया था जी मेरा जी।
हम्म हम्म
उसके बाद फिर जैसे पचास साठ हज़ार रुपये के बच्चे आ गए, फिर फीड आ गया। फीड तो कितनी खिला ले, वो तो मतलब खर्चा ही ज़्यादा उसमें जी।
जी। तो चूजा लाए थे या बड़ा लाए थे आप?
चूजा ले आए थे जी, तो ये ले आए थे पैंतीस रुपये जी।
कितने का लाए थे? कहाँ से?
तो ये यूपी से ही मंगवाया था जी मैंने, तो अपने यहाँ नहीं था जी।
जी। अच्छा, फीड में आप इनका क्या खिला रहे हैं?
फीड में मैं घास फूस खड़ा जैसे बरसम है जी, और घास जंगली घास अपने खेत में इधर उधर है जी, और ये अपना प्याज वगैरह लहसुन वगैरह खाली काट काट का वो घेरता जी।
हम्म। वो है। वो इससे ये है कि किसी के पास अगर नहीं है फीड।
किड़की बाजरा मक्की कुछ भी वो मतलब, और घर की, की तो कोई वेस्टेज हो वो सब ये खा जा।
हम्म। अच्छा अंकल जी, कोई भी काम आदमी शुरू करता है तो समस्याएं ज़रूर आती हैं काम में, चाहे किसी भी तरह का काम हो।
हाँ
तो आपको इसमें क्या समस्या आई थी?
तो ऐसा है जी, मेरे को तो कोई समस्या का सामना करना पड़ा नहीं, क्यों कोई मैंने मेडिसिन वगैरह कोई अंग्रेजी या कोई ऐसी कोई बीमारी नहीं आई, क्यों इसमें सारा साफ़ सुथरा सादा ही सिस्टम रहा जी।
हम्म।
फार्म में साफ रखता हूँ, इसमें सीलन वगैरह नहीं रखता।
जी।
हाँ जी, मेरी छियासठ साल एज है जी।
अभी उम्र क्या होगी अंकल जी आपकी? बहुत ही बढ़िया। और कभी इसमें आपको नुकसान हुआ इस काम में?
कोई नुकसान नहीं हुआ जी इसमें। नुकसान तो जब महसूस हुआ भाई मैंने फीड के पैसे देने। है जी, फ्री बराबर है।
जी, तो फ्री बराबर है। अंडा किस रेट का दे रहे हो?
एक अंडा बीस रुपये का और तीन सौ अस्सी रुपये की ट्रे दे रहे हम जी, तीस अंडे की।
जी। और और लाइव मुर्गा से?
हाँ जी, एक पंद्रह सौ रुपये का।
पंद्रह से बारह तो बिक जाता है इतना।
हाँ मुर्गा बिक जाता है ये सात सौ रुपये की मुर्गी।
और मुनाफा कितना हो रहा है आपको?
मुनाफा पर महीना मेरे को चालीस हज़ार के करीब, तीस हज़ार के करीब, मतलब ऐसा उतराव चढ़ाव हो जाए इसमें जी।
कभी आपने ट्रेनिंग उतार ऊपर नीचे जैसे सीज़न होता है, जैसे सर्दियां हैं अभी तो थोड़ा सा रेट बढ़ जाता है और गर्मियाँ थोड़ा कम हो जाता है।
हाँ हाँ, रेट बढ़ रहा है जी, अब बढ़ रहा है जी, कम हो जाए जी।
तो कभी लगा कि आपको जो मैंने काम शुरू कराई है इसमें अच्छा नहीं था, कुछ और मैं कर लेता?
नहीं, मेरे को ऐसा नहीं लगा जी, इसलिए नहीं लगा कि इसमें कोई खर्चा नहीं।
हम्म।
जैसे ही फार्म का खर्चा आया या इसके चिक्स का या मुर्गी ले आने का, जैसे हमने दे दी दूसरी मुर्गी हम ले आए कहीं से अरेंज कर ली, वो फार्म की क्वांटिटी पूरी रखे हुए।
जी।
हाँ जी।
और साथ में देख रहा हूँ अमरूद आपने लगाए हैं, वेजिटेबल सब्जियां आपने यहाँ पे की हुई हैं।
हाँ, बहुत बढ़िया वन के जी वैरायटी अमरूद की लगी हुई है, जैसे कि आपने देखे भी है, खाया भी है आपने।
हम्म हम्म। जी, खाए भी थे। और यहाँ पर अंकल जी मैं देख रहा हूँ जैसे आपने तालाब बना हुआ है, तो मछली से मुर्गे का क्या संबंध है? आप क्या?
ऐसा मछली का और मुर्गे का संबंध अलग अलग टाइप की मछली होती है जी। जो मंगरू टाइप है, अगर मुर्गा या मुर्गी कोई मर गया तो उसमें चल जा, तो हमने ऐसा नहीं कर रखा जी, बिल्कुल साफ़ सुथरा काम कर रखा, गंदा काम नहीं कर रखा।
हम्म।
तो फंगास वैरायटी की मछली हम डालते हैं जी, जिसमें कोई स्मेल नहीं होता।
जी, तो उसका भी वेस्ट जो है ये वो खा सकती है।
वेस्टेज उसकी कोई वेस्टेज नहीं जी, उसका उसका भी साफ़ सुथरा काम, पोल्ट्री का भी साफ सुथरा।
हम्म हम्म। जी जी।
आप देख रहे होंगे यहाँ कोई स्मेल नहीं है किसी टाइप की।
हाँ जी। अंकल जी, कोई अगर काम शुरू करना चाहता है मुर्गी पालन, देसी मुर्गी पालन, तो वो शुरुआत कैसे करें, मतलब कितनी बर्ड से शुरुआत करें?
ऐसा सिस्टम जितनी जगह है, जगह के मुताबिक ही करना पड़ता है जी।
हम्म नहीं कोई सौ से करे या हज़ार से करे या
किसी पर कम कम से कम एक हज़ार से शुरुआत करा, जब थोड़ा बहुत बेनिफिट का भी पता लगा भाई क्या हो रहा है।
कमर्शियल लेवल पे हज़ार से करेगा तो
हज़ार से कमर्शियल लेवल की करने के लिए है जी, वैसे तो आदमी।
सौ दो सौ तो अपने घर में खर्च हो जाएंगे, पता भी नहीं पता भी नहीं चलेगा।
हाँ बिल्कुल, हाँ जी हाँ।
कम पैसा है किसी के पास में तो वो कैसे अपना शेड वगैरह बनाए?
हाँ कम भी एरिया थोड़ी अपने साइड कच्चा साइड बन वाले, जैसे बांस लिया है, तरपाल लगा दी चारों पासा है जी, उसमें सारा अरेंज हो जाए आजकल का जाए, थोड़ी सेफ्टी रहे।
हम्म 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 हम्म
जैसे सर्दी में तरपाल वगैरह या बांस की बनाया है हमने कैबन, तो उसमें भट्ठी वगैरह का थोड़ा ध्यान रखना पड़ा भाई।
हम्म हम्म
हाँ इंतजाम।
इंतज़ाम हो जाएगा। कोई अंकल जी, कोई अगर अपना काम शुरू करना चाहता है इस तरह का, तो मार्केट अपनी कैसे बनाए, कहाँ माल बेचे, कुछ टिप्स आप दीजिए।
मार्केट मार्केटिंग का तो ऐसा है जी, अपनी जो साइड के मुताबिक मार्केटिंग करनी पड़ा। अगर ऐसी अपोजिट साइड कहीं ऐसी जगह है जहाँ पता नहीं लगता, कहीं फार्म है नहीं है, एडवर्टाइज नहीं है, जैसे बोर्ड लगा दिए जगह जगह जी, उससे आप नज़दीक हो रोड के मार्केटिंग में दिक्कत नहीं आती।
हम्म और जी अगर कोई छोटे पैमाने पे करता है काम तो घर की जो बची कुची हैं सब्जियां हैं वो भी वो भी खिला सकते हैं।
हाँ सब्जी है घर की, रोटी है, बासी सब सब खिलाते हैं जी उससे। उसमें
तो ये अंडा देना अंकल जी कब स्टार्ट करती हैं और कब तक देती हैं?
ये कम से कम तीन सौ अंडा एक मुर्गी दे देती है जी।
साल में?
हाँ एफ जी जो डबल एफ जी की मुर्गी है, और I R I R की है जो डेढ़ सौ अंडे के करीब वो अंडा दे देती है जी।
हाँ जी, अंडे। तो ये साल में कितने, कब तक अंडे देती है, कब से शुरू करती है, कितने महीने में
ये ये जैसे हमने चिक्स डाल दिया, वो चार महीने के बाद अंडा देना स्टार्ट करती है जी।
और कब तक देगी?
कम से कम दो साल, दो साल तो लगातार।
जी जी,
कुछ मुर्गियां फिर कम देना शुरू कर दें अंडा।
तो उनको फिर सेल कर सकते हो।
हाँ उनको सेल करते हैं जितने बाजार में जो वेट के हिसाब से या कटी वगैरह वो अपने आप ही आगा ले जा।
हम्म हम्म। तो यहाँ आपने बताया कि पाँच सौ पंद्रह सौ रुपये का के आसपास आप ये ये दे रहे हो।
हाँ मुर्गा दे। हाँ
और किसी तरह की समस्या इसमें आती है?
कोई हमने तो आज तक समस्या नहीं आई जी, सिस्टम ठीक रहा।
चल रहा है।
समस्या तो वो आ, क्या करें भाई, लागत ज़्यादा आ रही हो, बेनिफिट कम हो रहा हो, तो समस्या तो उसमें ही खड़ी हुआ जी।
हम्म हम्म। अंकल जी काम जब इतना अच्छा है तो ये बंद क्यों आते हैं मुर्गी फार्म, क्यों लोग बंद कर देते हैं?
अपने मारे यहाँ तो ये कम ही फार्म है देसी के है जी, और ये फीड महंगा होने की वजह से बॉयलर वगैरह का ये बंद हो जा हमारे यहाँ, इस वास्ते कामयाब नहीं है जी।
हम्म हम्म। नहीं, नुकसान क्यों होता है इस काम में?
कुछ नुकसान इसलिए कुछ तो बड़ मर जा जी, कुछ फीड महंगा कॉस्टली हो गया, रेट नहीं आंदा माल तैयार बेचने के टाइम पर जी, उस टाइम और इनमें इतनी दिक्कत नहीं है देसी मुर्गी में जी,
हम्म हम्म। जी जी। अपना इसको अगर नहीं बिक रहा है तो रोक सकते हैं इसको, अंडे को या मुर्गी को।
अंडे को रोक सका जी।
अगर फीड में नहीं है तो जो बची कुची सब्जियां हैं वो भी खिला सकते हैं।
हाँ वो डाल दे जी हम उसी के ऊपर, इसमें कोई पेस्टिसाइड यूज नहीं कर रखी जी हमने किसी तरीके की भी।
हम्म हम्म।
सब देसी हम कहेंगे भाई जो भाई किसी को और धंधे में नहीं लगे तो ये छोटे से स्टार्ट कर ले, हज़ार बच्चे से स्टार्ट कर ले, ये एक लाभ का सौदा है।
क्या कहना चाहते हैं हमारे दर्शकों को आप उनके लिए? देख ले थोड़ी देर फिर इसको आगे बढ़ाता रहे अपने हिसाब से।
हाँ फिर तो आज कई हैं दोस्त ऐसे जी जिन्होंने दूर किथे उन्होंने बड़ा अच्छा काम चला रखा है जी आज आज दस दस हज़ार बर्ड पा रखे उन्होंने।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ जी, धन्यवाद भाऊ जी आपका यहाँ पहुँचने पा और इतना कष्ट <laughs> करे जी हमारे फार्म पे पहुँचे, धन्यवाद जी।
चलिए धन्यवाद अंकल जी। धन्यवाद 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 आप। धन्यवाद धन्यवाद। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी तो चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और साथ में कमेंट करके मैं ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। एक नई वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।